हाय गाइज, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग कवर करेंगे 10 मई 2023 का फुल पत्ती वीडियो का Current Affairs REVISION। इसमें सारा कंटेंट है शॉर्ट तरीके से। पीडीएफ के लिए, हैंड रिटन पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, चलिए आज का पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है, हाल ही में बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ प्रारंभ हुआ? ये इंडोनेशिया में प्रारंभ हुआ। ठीक है, बात करें ये बयालीसवां है तो इकतालीसवां कहाँ पे हुआ? तो इकतालीसवां जो है 2022 में हुआ था नोम पेन कंबोडिया में। ठीक है, तो दोनों के सीक्वेंस में याद रखना कि 2022 वाला जो है नोम पेन कंबोडिया में हुआ है और 2023 वाला जो है इंडोनेशिया में होने वाला है। ठीक है, 2023 में जो इंडोनेशिया में हो रहा है इसका थीम क्या है? तो ASEAN affairs epicentre of growth, ये जो है थीम है इस बार का। बात करें आसियान का, देखिए आसियान में सबसे पहले याद रखना भारत इसमें शामिल नहीं है। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में होती है, जकार्ता इसका हेडक्वार्टर है और सदस्य जो है अभी हाल ही में जो जो नया सदस्य जुड़ा है वो तिमोर लिस्ते जुड़ा है। इस तरह से टोटल सदस्य ग्यारह हो चुका है। प्रथम सम्मेलन जो इसका आसियान का हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था बाली इंडोनेशिया में, और जैसा कि मैंने बताया दिया इकतालीसवां जो दो हज़ार बाईस में हुआ है वो नोम पेन कंबोडिया में हुआ है। अगला प्रश्न है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्धपोत क्षेत्र सियाचिन में पहली बार किस महिला अधिकारी को तैनात किया गया है? तो शिवा चौहान को किया गया है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने यूरो मुद्रा को अपना लिया है? वो क्रोएशिया ने अपना लिया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है न्यू मेंबर के रूप में कौन कौन सा, जैसे नाटो का न्यू मेंबर कौन बना है? फिनलैंड बना है इकतीसवें नंबर का। आईएमएफ का जो न्यू मेंबर बना है वो एंडोरा बना है। एनडी जो एनडीबी है यानी न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है इसका न्यू मेंबर बना है मिस्र। एससीओ का न्यू मेंबर बना है ईरान और ये नौवें नंबर का है। देखिए भारतीय प्रवासी जो भारतीय सम्मेलन इस बार मनाया गया है वो इंदौर में मनाया गया है और ये सत्तरवें नंबर का है। ठीक है, भारत में कौन कौन सा हो रहा है? देखिए एससीओ का बैठक जो कि गोवा में हुआ है दो हज़ार तेईस का, कहाँ पे हुआ? इंडो इंडिया में हुआ। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि एससीओ दो हज़ार तेईस का बैठक कहाँ हुआ तो ये बैठक गोवा में हुआ, इंडिया में। और दो हज़ार तेईस का आपको पता है ना, दो हज़ार तेईस का जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हो रहा है वो भारत ही अध्यक्षता कर रहा है, इतना आपको ध्यान रखना है।
अगला जो Current Affairs
वो है कि वर्ष दो हज़ार तेईस के पुलित्जर पुरस्कार की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग श्रेणी का विजेता कौन है? न्यूयॉर्क टाइम्स है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए न्यूयॉर्क टाइम्स जो है ये पुलित्जर पुरस्कार जो है, ये पुलित्जर पुरस्कार ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और जो प्रित्जकर पुरस्कार है ये जो है वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है। दोनों में अंतर है, ध्यान रखिएगा। तो इस बार जो पुलित्जर पुरस्कार मिला है वो किसको मिला है? न्यूयॉर्क टाइम्स को मिला है। और ये पुलित्जर जो पुरस्कार है ये यूएसए का पुरस्कार है। ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी।
बात करें इस बार प्रित्जकर पुरस्कार जो कि वास्तुकला के क्षेत्र से संबंधित है, इस बार चिप्पर फील्ड को दिया गया है। बात करें ग्रेमी पुरस्कार इस बार किसे मिला है, तो देखिए ये रिकी केज को मिला है, ये तीसरी बार इनको मिला है और ये संगीत के क्षेत्र का पुरस्कार है ग्रेमी पुरस्कार। गंगा विलास जो कि भारत के द्वारा वर्ल्ड का सबसे बड़ा नदी क्रूज है, वो गंगा विलास जो है वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक कितनी दूरी तय की, तो बत्तीस सौ किलोमीटर दूरी तय की है। साइक्लोन फर्स्ट अभ्यास किसके किसके बीच हुआ, इंडिया और मिस्र के बीच हुआ, ये राजस्थान में हुआ और ये मिस्र का जो है भारत के साथ ये पहला है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला जो है वो है पुरुष cricketer of the year T twenty में किसे मिला, सूर्य कुमार यादव को। वनडे में किसे मिला, बाबर आजम जो कि पाकिस्तान के हैं। टेस्ट में किसे मिला, बेन स्टोक्स को जो कि इंग्लैंड के हैं। देखिए अगला है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023, इस बार पुरुष में नोवाक जोकोविच ने जीता और जो महिला है उसमें आर्यन सबलेंका ने जीता जो कि बेलारूस की हैं। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे, तो वो थे अब्दुल फतेह सीसी जो कि मिस्र के थे।
अगला Current Affairs
ठीक है, हाल ही में रेटिंग एजेंसी फिच ने भारत को कौन सी रेटिंग दी है, तो बीबी यानी ट्रिपल बी माइनस और स्टेबल आउटलुक, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एससीओ ने मुख्य निर्वाचन एवं सॉरी एससीओ ने सुप्रीम कोर्ट ने मुख्य निर्वाचन एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति का एक समिति द्वारा करने का निर्णय लिया गया है। इस समिति में कौन-कौन शामिल है, तो टोटल तीन शामिल है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई हैं, पीएम हैं और लोकसभा के जो विपक्ष के नेता होते हैं वो है। ये तीनों मिलकर के जो राष्ट्रपति को सुझाव देंगे, उसके बाद जो है राष्ट्रपति अपॉइंट करेंगे। ठीक है, अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता 2023 का, तो देखिए ये होस्ट जो है दक्षिण अफ्रीका में किया गया था, जीता है इंडिया और हारा कौन, तो इंग्लैंड हारा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला जो प्रश्न आता है वह है हॉकी विश्व कप 2023 कहाँ होस्ट हुआ, तो ये इंडिया में हुआ, उड़ीसा में, राउरकेला में। फाइनल किसके किसके बीच हुआ, जर्मनी और बेल्जियम के बीच में, जर्मनी जो है विजेता रहा। ठीक है, बात करें जो हाल ही में तीन नए राज्यों में चुनाव हुआ था, वहाँ के सीएम कौन है, नागालैंड के हैं नेफ्यू रियो, त्रिपुरा के हैं मानिक शाह, मेघालय के हैं कॉनराड संगमा। बात करें पहला भारतीय नौसेना कमांडर सम्मेलन का आयोजन किस स्वदेशी पोत पर किया गया है, तो आईएनएस विक्रांत पर किया गया है और ये कोच्चि में स्थित है। देखिए ध्यान रखिएगा, ये जो है पहला भारतीय नौसेना कमांडर सम्मेलन का आयोजन है, इसलिए इंपॉर्टेंट Current Affairs है वह हाल ही में जारी एवरेस्ट ग्रुप की वार्षिक आईटीएस रैंकिंग 2023 में पहला स्थान किसे मिला है, वो आपका एक्सेंचर को मिला है, जो कि सेकेंड जो यहाँ पे टीसीएस रहने वाला है।
अगला जो रहेगा।
तो ध्यान रखिएगा पहला जो रैंकिंग किसको दिया गया है, तो एक्सेंचर को दिया गया है। ठीक है, और ये सेकंड जो कौन है, टीसीएस है। अब बात करें यहाँ पे हाल ही में 28वें लेखा महानियंत्रक कौन बने हैं, एस एस दुबे बने हैं। ठीक है, दुनिया का पहला यानी कि सॉरी दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन है? सिद्धरुद्रा स्वामी, जो कि हुबली में कर्नाटका में स्थित है। ऑस्कर 2023 इस बार भारत की तरफ से दो जीते हैं, एक तो नाटू नाटू सॉन्ग ने जीता है जो कि ट्रिपल आर मूवी के लिए है, और इस, इस इसका जो है गीतकार कौन है? एम एम किरवानी। और द एलिफेंट विस्पर जो कि डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट मूवी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला व्यास सम्मान किसे दिया गया है 2022 में? ज्ञान चतुर्वेदी को पागल खाने के लिए दिया गया है। सरस्वती सम्मान 2022 किसे दिया गया है? शिवशंकरी सूर्यवंशम को दिया गया है, यानी सॉरी सूर्यवंशम के लिए दिया गया है। आगे हम लोग बात करें एबेल पुरस्कार जो कि गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ये लुइस कैफरेली को दिया गया है। भारत की पहली वाटर मेट्रो कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? ये कोच्चि केरल में स्टार्ट हुआ है। और उन्नत गुरुत्वाकर्षण तरंग डिटेक्टर वेधशाला कहाँ स्थापित किया गया है? अब महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। और महाराष्ट्र को ही वर्ल्ड ट्री सिटी लिस्ट 2022 में जो है शामिल किया गया। हाल ही में स्टार्ट कार्यक्रम किसने प्रारंभ किया है? तो इसरो ने प्रारंभ किया है। बात करें इसरो, देखिए इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को होता है और ये इसका हेडक्वार्टर बंगलुरु में है। एस सोमनाथ अभी प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष हैं। बात करें यहाँ पे इसरो, इसरो से तीन चार पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जैसे कि P S L V C fifty five ये न्यू व्हीकल है, ध्यान रखिएगा। इससे जो है सिंगापुर के दो सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। P S L V C fifty four ये जो है भूटान के उपग्रह को लॉन्च किया है। एल वी एम थ्री ये जो है वन वेब के छत्तीस उपग्रह को लॉन्च किया है। और S S L V D two ये आज़ादी सेट के साथ साथ E O S zero seven को भी ये अंतरिक्ष में भेजा है। अब हम लोग बात करें यहाँ पे तो उत्पादन में जो प्रथम कौन कौन स्थान है हाल ही के रैंकिंग के हिसाब से, दूध और ऊन के उत्पादन में पहला स्थान राजस्थान का है, मांस के उत्पादन में महाराष्ट्र है, अंडा के उत्पादन में आंध्र प्रदेश है। बात करें अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो कि एशिया का सबसे बड़ा है, वो कहाँ स्थापित किया गया है? देवस्थल उत्तराखंड में स्थापित किया गया है। इंडेक्स के बारे में बात करें जो हाल ही में जो जारी हुआ है, जिसमें से भारत का इंडेक्स जो है वर्ल्ड हैप्पीनेस में क्या रहा है, एक सौ छब्बीसवां रैंक रहा है। प्रेस फ्रीडम में एक सौ इकसठवां रहा है और ग्लोबल हंगर में एक सौ सातवां रहा है और लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस बैंक के तरफ से जो है एक सौ सॉरी अड़तीसवां रहा है। कितना? अड़तीसवां। हाल ही में केरल का केरल का थिरुपन्ना बेल्लाटोम महोत्सव कहाँ मनाया गया है? ये केरल का है और ये यूएई में मनाया गया है, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में मनाया गया है। और ध्यान रखना है ये सभी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये केरल का है और मनाया कहाँ गया है? यूएई में। अब देखिए केरल से कुछ क्वेश्चंस पूछा जाता है, जैसे कि कथकली, मोहिनीअट्टम, ये सभी कहाँ का है? केरल का नृत्य है। कलारी पट्टू ये मार्शल आर्ट है, कहाँ का? केरल का है। बोट रेस कहाँ होता है? ये भी केरल में होता है। अब हम लोग बात करें महिला प्रीमियर लीग 2023 का किसने जीता? तो एमआई ने जीता, मुंबई इंडियंस ने जीता। और ये इसमें कुल पांच टीमों ने हिस्सा लिया था और इसका पहला संस्करण था और टाटा ने इनको जो है वो किया था, ठीक है। आगे यहाँ पर आप बात करें पहला यूएन जल सम्मेलन 2023 कहाँ पे हुआ? न्यूयॉर्क यानी कि यूएसए में हुआ। ये पहला यूएन है यानी कि पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन है, इसलिए ध्यान रखना है। विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप के बारे में बात करें तो होस्ट न्यू दिल्ली ने किया है और इसमें भारत की तरफ से चार स्वर्ण पदक जीता गया है और चारों का नाम इस तरह से याद रखना है: नीतू घनगा घनघस, स्वीटी बुरी, निकहत जरीन, लवलीना बोरगोहन, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात करें वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अजय बंगा बने हैं। इंपॉर्टेंट है, याद है।
रखिएगा।
वह हाल ही में बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बना है? यूपी बना है। स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये इसको अन्य नाम से भी हम लोग जानते हैं। बात करें जस्टिस रिपोर्ट के बारे में तो कर्नाटक सबसे पहला स्थान रखा है और सबसे अंतिम यूपी का है। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन सा है? यूएसए है, अमेरिका है। बात करें लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो इस बार जो सेकंड था वो आशा भोसले को दिया गया और पहला किसको मिला? नरेंद्र मोदी को। जीआई टैग चार आपको ध्यान रखना है। एक बसोहली चित्रकारी जम्मू कश्मीर का है, मिर्चा चावल बिहार का है, सुंदर सुंदरजा आम जो है ये आपका एमपी का है और कम्बम अंगूर ये तमिलनाडु का है। अगला बात करें वर्ष 2023 में रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी जयंती मनाई गई है? एक सौ बासठवीं जयंती मनाई गई है। जन्म इसका सात मई को, इनका जो है जन्म सात मई को होता है, लेकिन बंगाली कैलेंडर के अनुसार इन जो है नौ मई को इनको मानते हैं। ठीक है, बात करें रविंद्रनाथ टैगोर, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना, जिसे हम लोग शांति निकेतन कहते हैं, इसकी स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने की और इसको हाल ही में वर्ल्ड का जो है पहला लिविंग हेरिटेज जो है घोषित किया गया है। भारत और बांग्लादेश साथ ही साथ श्रीलंका का भी राष्ट्रगान किसने लिखा? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी। और महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो गुरुनाथ यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। ठीक है, दोनों उल्टा है, याद रखिएगा। 1913 में जो इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार भी मिला है गीतांजलि पुस्तक के लिए, और इनको जो 1913 में मिला था तो ये पाने वाले यानी कि एशिया के प्रथम व्यक्ति थे साहित्य के क्षेत्र में जिनको इनको मिला था। ठीक है, गोरा पुस्तक जो है ये इन्हीं का है। बात करें 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके बाद जो है इन्होंने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। ठीक है, अब हम लोग बात करें यहाँ पे कुछ और पुरस्कार, जैसे वीरता पाने वीरता पदक पाने वाली पहली महिला वायुसेना अधिकारी कौन है? दीपिका। ये मध्य प्रदेश में जो बाढ़ आया था उसमें जो है ये जो है असाधारण साहस के लिए इनको दिया गया है वीरता पुरस्कार। ठीक है, प्रमुख ऑपरेशन जो भारत की तरफ से चलाया गया था जैसे ऑपरेशन कावेरी, सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाना। देवी शक्ति, अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को वापस लाना। ऑपरेशन गंगा, यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाना। ऑपरेशन दोस्त, तुर्की और सीरिया में जो भूकंप आया था उसकी राहत पहुंचाने के लिए भारत ने चलाया था। ऑपरेशन समुद्र सेतु, कोविड में जो फंसे थे भारतीय जो कि विदेश में थे उसको वापस लाने का कार्यक्रम चलाया गया था। भारत जो भारतीय ध्वज है यानी कि राष्ट्रीय ध्वज है, इनको कब अपनाया गया है? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। प्रस्तावना कब स्वीकार किया गया? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत कब गाया गया, को कब स्वीकार किया गया था? वो 24 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया था।
क्वेश्चन है।
कि हाल ही में इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क लाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? केरल है। और केरल ही जल बजट जल बजट को जारी किया, यानी कि जल संकट को देखते हुए जल बजट को जारी करने वाला पहला राज्य कौन है? वही केरल है। बात करें इस बार जो अड़सठवें हुंडई फिल्म फेयर अवार्ड जो 2023 वितरण किया गया है उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है गंगूबाई काठियावाड़ी रहा है। और ध्यान ये रखना है कि इसमें बेस्ट एक्टर का पुरस्कार राजकुमार को दिया गया, बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार जो है आलिया भट्ट को दिया गया। और ये जो पुरस्कार वितरण हुआ ये यूएई में हुआ है। ठीक है, फेमिना मिस इंडिया 2023 की विजेता कौन रही है? नंदिनी गुप्ता, ये राजस्थान की रही है। बात करें वर्तमान में कुल अभी जो राष्ट्रीय दल है वो छः है, पहले था आठ, ठीक है, फिर एक बना आपका आम आदमी पार्टी, वो न्यू बना राष्ट्रीय दल, लेकिन अब जो है टोटल नौ के बजाय अब जो है छः रह गया है, ठीक है, याद रखिएगा। गज उत्सव जो है ये असम में मनाया गया है, काजीरंगा नेशनल पार्क में राष्ट्रपति के द्वारा मनाया गया था। आज का जो लास्ट क्वेश्चन है कि Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills पुस्तक का लेखक कौन है?
और ठीक है।
तो ये जो है कस्तूरी रे है। और मिशन आर्टेमिस सेकेंड के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टीना कोच है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से मैंने आपको सभी रिवीजन करा दिया वीडियो। पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।